देश में मुसलमानों का हितैषी कौन है, ये सवाल देश के हर मुस्लिम के सामने हर चुनाव से पहले होता है। इस बार लोकसभा चुनाव में भी मुस्लिम समाज इस सवाल से घिरा हुआ था। ऐसे में मुस्लिम समाज में मतदान को लेकर जन जागृति का कार्य मुस्लिम समाज से आने वाले, जिनकी पहचान ऑक्सीजन मैन के तौर पर होती है, ऐसे प्यारे खान द्वारा की गई। प्यारे खान अपने समाज को मुख्य प्रवाह में लाना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने अपने समाज को ये समझाने की कोशिश की कि मुस्लिम समाज का हितैषी कौन है। इसी दृष्टिकोण से उन्होंने समाज में जन जागृति की। आपको बता दें कि प्यारे खान का कहना है कि देश आजाद होने के बाद से ही मुसलमान के हालात खराब है। जितनी भी सरकारें आई, हम उनका केवल वोट बैंक का ही जरिया बनकर रह गए हैं। मुसलमान को अपने मत का अधिकार समझना चाहिए। जिस दिन मुसलमान अपना पावर दिखाएगा, यकीन मानिए उस दिन हमारा मुस्तकबिल बदल जाएगा। खान ने कहा कि कांग्रेस ने ही हमेशा से ही हिंदू मुसलमान का मुद्दा गर्मा के रखा है। कांग्रेस केवल हमसे मीठी बातें करती है, लेकिन हमारी विकास और उन्नति के लिए कुछ काम नहीं किया है। वोट का मतलब विकास है, न कि जातिवाद। लेकिन कांग्रेस ने बीते कई दशकों से इसी पर राजनीति की है। अब हमें समझाना है कि कांग्रेस ने हमें अंधेरे में रखा है। प्यारे खान ने INBCN NEWS से बात करते हुए मुसलमानों से भावुक होकर आह्वान किया कि अगर हम अपनी उन्नति चाहते हैं और अपने बच्चों का भविष्य उज्जवल बनाना चाहते हैं तो हमें इस अंधेरे से बाहर निकलना होगा।
आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ और सबसे पहले मैं आरिफ नसीम खान साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उसने इस मेरी मुहिम में एक हिसाब से बोले तो मेरा साथ ही दिया है कि उन्होंने मुस्लिमों की आवाज़ के लिए ये बात फर्स्ट टाइम किसी कांग्रेस लीडर ने, अगर इतने सालों का आप इतिहास देखें तो किसी फर्स्ट लीडर ने ये बात कही है और ये बहुत अच्छी बात है। और मैं चाहता हूँ कि हर मुसलमान जो कांग्रेस के अंदर है उसने मुस्लिमों की बात करना चाहिए, अपने अधिकार की बात करना चाहिए, अपने हिस्सेदारी की बात करना चाहिए। तो ये होना बहुत ज़रूरी नहीं तो कांग्रेस ने हमको इतने निचले स्तर पर डाल दिया है कि जिसकी कोई हद नहीं। देखिए, मैंने अपने समाज को गडकरी साहब, <clears throat> देवेंद्र फडणवीस जी, उसके बाद बावनकुले जी, प्रवीण दटके जी, इन्होंने जो मुस्लिम समाज के लिए काम किए वो दिखाया, वो काम लेके गया। उसके बाद मुस्लिम समाज को भरोसा हुआ कि नहीं भाई, जो प्यारे भाई बोल रहे हैं वो बात सही है कि जो पिछले कांग्रेस ने 50-60 सालों में नहीं किया वो इन लोगों ने डेढ़ दो साल में काम कर दिया। तो वो समाज को समझ में आ रहा है। तो वो समाज अब धीरे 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 जागरूक हो रहा है। इतना थोड़ा समय लगेगा, इतना जल्दी ये सब चीज़ें नहीं आएंगी। लेकिन जो कांग्रेस में जो लोग हैं उनके भी समझ में आया, जो लोग मुस्लिम लोग काम कर रहे हैं। देखिए, अभी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 50 मुस्लिम nagpur के जो ऐसे हैं वो nagpur के 3 लाख लोगों का मुस्तकबिल तय करते हैं। अब उनकी हालत इतने ख़राब है तो वो मुसलमान समाज को क्या दिलाएंगे?
तो मैंने उनसे भी रिक्वेस्ट किया है, उनको भी बोला है कि भाई आप पहले स्टैंड हो, तब आप समाज को देने वाले कुछ बनोगे। मैंने इतना पैसा लेके आ गया देवेंद्र जी से, गडकरी साहब से, प्रवीण दटके जी से, बावनकुले साहब से, मोहन मते जी से, तो आप क्यों नहीं ला सकते? तो वो चीज़ उनके समझ में आई। तो धीरे धीरे अब बदलाव दिख रहा है। अभी हम आने वाला चुनाव है, उसमें हम दो एमएलए की टिकट मांगेंगे और कम से कम बीस कारपोरेटर मांगेंगे। अगर नहीं दिए तो फिर आंदोलन करेंगे, क्योंकि अब तो ये शुरुआत है। जो मुस्लिमों को इन्होंने एकदम निचले स्तर पे डाल के रखा था, ऐसे समझ के रखे थे कि नहीं मुस्लिम कुछ नहीं, और ये मुस्लिम समाज के वजह से ये पद पे बैठते हैं। आज मुस्लिम समाज अगर देखे तो 95 परसेंट के ऊपर इनको वोट देता है, और ये मुस्लिम समाज को क्या देते हैं? कुछ नहीं। जो हमारे समाज के जो पच्चीस साल से लोग इनके यहाँ मेंबर है, उनके हालात इतने ख़राब है कि बस एक उन्होंने अल्पसंख्यक का अध्यक्ष करके बना दिया है लोकल लेवल पे, उसमें कोई पोस्ट नहीं रहता। अच्छी पोस्ट सारे अपने लोगों को दे देते। तो मुसलमानों ने क्या इनकी नौकरी करना, इनके शतरंज उठाने का काम करना, तो मुस्लिम अब जागरूक हो रहा है। धीरे धीरे ये बदलाव आएगा। अभी देखिए मुस्लिम समाज में बहुत अच्छे अच्छे नेता है, जैसे वो खदान से वसीम है। अभी भुट्टो की बात ले लीजिए, जो जुल्फ़िकार भुट्टो है, पिछले 25-30 साल से है पार्टी में, और वो देवेंद्र जी के साथ आ, का व्यक्ति है। आज देवेंद्र जी कहाँ से कहाँ चले गए, पार्टी ने उनको कहाँ से कहाँ बना दिया, और वो आज भुट्टो मोमिनपुरा का कारपोरेटर बन के वहीं के वहीं है। तो मुस्लिम समाज के भी अच्छे अच्छे लोग हैं, लेकिन बस उनको आगे बढ़ाना। तो मैं उनकी भी बात कर रहा हूँ, मैं खाली ऐसा नहीं है कि मैं अपनी बात या हमारे समाज की, मैं उन मुस्लिमों की भी बात कर रहा हूँ जिन जिसको कांग्रेस ने शोषित किया है, तो उनको आगे बढ़ाना मेरा मकसद है। मेरा मकसद चुनाव लड़ना नहीं है।
आपको बता दें कि देश में लोकसभा चुनाव का माहौल है। इससे पेश कई राजनीतिक पार्टियों में मुस्लिम समाज का नेतृत्व करने वाले नेता हैं, लेकिन उन्हें अन्य पार्टियां आगे आने का मौका नहीं देती और उन्होंने प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष व पूर्व मंत्री नसीम खान को सीट नहीं मिलने पर प्रतिक्रिया साझा की है। साथ ही नसीम खान द्वारा पार्टी पर जताई नाराजगी को लाजमी बताया।
देखो, सीए नागरिकता देने वाला कानून है, और कभी भी क्या ये सिर्फ भ्रम फैलाते, कभी नीचे के स्तर में जाके देखा, गरीब गरीब को इससे कोई लेना देना नहीं। गरीब को दो वक्त की रोटी मिल जाए, उसके यहाँ पानी आ जाए, उसके यहाँ रोड बन जाए, उसके यहाँ गटर लाइन बन जाए, ये सिर्फ ऐसे भ्रमित करके सच झूठ बातें गरीबों में पहुंचा देते और गरीब उनको वोट देता। तो अभी गरीब भी जागरूक हो चुका है। अभी एनआरसी की बात, एनआरसी एक ऐसा कायदा है, नेशनल रजिस्टर्ड कानून है, वो एक ऐसी चीज़ है कि जिसको बराबर प्रॉपर समझाया नहीं गया। अभी एक बात बताइए, इंडिया के बाहर कम से कम पचपन देश ऐसे मुस्लिम कंट्री है, तो वो कोई भी कंट्री बिना वीज़ा पासपोर्ट के अपने किसी को रखता है क्या? तो ये देश कैसा रखेगा? तो एनआरसी वो है, भाई तुम यहाँ के लोग हैं तो आपको डरने की ज़रूरत क्या है? तो सिंपल सबके समझ में आया। इस बार देखिए एक बात बहुत अच्छी होने जा रही है कि इस बार गडकरी जी को काफ़ी वोट मिलने वाले हैं।
आपको बता दें कि चुनाव से पहले समाज में सीएए, एनआरसी और संविधान बदलने जैसे मुद्दे को लेकर गलतफहमी फैलाई जा रही थी। इन सभी मुद्दों को कानून को सही तरीके से समाज में बताने और इसके प्रति जनजागृति करने का कार्य भी प्यारे खान द्वारा बखूबी से किया गया और समझाया गया कि इन कानूनों से मुस्लिम समाज को किसी तरह का खतरा नहीं है।
देखिए, समाज मेरा बहुत समझदार है और इसका फ़र्क आने वाली चार तारीख को दिखेगा आपको कि ये देश में एक इतिहास बनने चाहेगा। क्या ऐसा नहीं कि मुस्लिम काम करने वाले को भी वोट देता है। ये भ्रम फैलाया गया था कि नहीं मुस्लिम सिर्फ कांग्रेस के साथ है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुस्लिम हर वो काम करने वाले व्यक्ति के साथ है जो देश के हित में काम करता है।
भारतीय जनता पार्टी चुनाव में सभी वर्ग का आशीर्वाद चाहता है। अल्पसंख्यक के समाज अर्थात मुस्लिम समाज के लोगों को पार्टियों को जोड़ने के लिए, साथ ही बीजेपी किस तरह मुस्लिमों के साथ है ये बताने के लिए प्यारे खान द्वारा विशेष मुहिम चलाकर समाज में जन जागृति की गई, जिसका खासा असर अब आने वाले चार जून को जरूर दिखेगा, ऐसा विश्वास प्यारे खान द्वारा जताया गया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।